दोस्तों, आपने फ्यूचर के लिए कुछ ना कुछ तो प्लानिंग ज़रूर की होगी। मतलब उस तरह की प्लानिंग नहीं, मेरा मतलब है कि आगे फ्यूचर कैसा होगा, कैसी ज़िंदगी जिएँगे। क्या आपने इस बारे में सोचा है कि भविष्य में हमारी प्रकृति, जनसंख्या, अर्थव्यवस्था, हमारे शहर या फिर पर्यावरण का क्या होगा? तो अब आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, हम बैठे हैं आपको बताने के लिए। तो आज हम आपको बताएँगे कि 2050 में हमारा भारत कैसा होगा। जनसंख्या के मामले में भारत चीन को भी बहुत पीछे छोड़ चुका होगा। 2050 तक भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। 2050 तक 100 से ज़्यादा स्मार्ट सिटी बन चुकी होगी और ज़्यादातर ग्रामीण इलाके शहरी इलाकों में बदल चुके होंगे। इसरो इतनी तरक्की कर चुका होगा कि मंगल ग्रह पर इंसानों को भेजने लगेगा और इस समय वह दुनिया की टॉप स्पेस एजेंसी की लिस्ट में शामिल हो जाएगा। भारत के पर्यावरण में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। 2050 तक 80 परसेंट इलेक्ट्रिक वाहन डीजल वाहन की जगह ले लेंगे।